हेलो फ्रिंट्स वेलकम तो माई चैनल एक्जॉर्टिक एक्टाइ एंड सॉकुलेंट्स आज हम डाइस्पूरिया एलफन टाइप्स का सीड जो है वो जमिनेट करेंगे इसको हम एलफन्स पुर्ट भी बोलते हैं आज हम इनको जर्मिनेट करेंगे तो स्टार्ट करते हैं यह हमारे पास हाइड्रोजन पर ऑक्साइड है और यह स्टाइरिलियम है कि मैंने हाइड्रोजन पर ऑक्साइड का 33% सोलूफन बनाया है यह जो मेरे पास बोल है यह यह हाइड्रोजन पर ऑक्साइड थर्टी परसेंट है इसमें हमने 9 परसेंट यह वड्रोजन परॉक्साइड लिया और 90 ml वॉरटर ते दाट है अगर आपके पस measuring cylinder है तो आप उससे measure कर सकते हैं otherwise ये जो बच्चों का medicine model पे ये cap लगा होता है इसमें 5 ml, 10 ml, 15 ml ऐसे दर के marking होती है आप इस marking से भी calculate करके 3% बना सकते हैं और market में 3% hydrogen peroxide भी available रहता है अगर आपको 3% मिलता है तो आप उसे use कर सकते हैं तो आज हम दो experiment करेंगे ये मैंने दो boxes लिये हैं और इनको सबसे पहले हम sterileum से ये sanitizer से एक बार wipe off कर लेंगे ये मैंने अच्छे से wash कर लिया है देश वाश के साथ और उसको dry कर लिया था मैंने अब मैं इसको sterileum से अच्छे से बाहर से अंदर से सब जगा से wipe off कर लेंगे अज़ र이ज़ देख से लाओम अब कणी जग से ओूची कर लेंगे चल्सकान मैं ड्ले के साथ बोक्तुying मैंने अंदर में बाह valuable अपक्तूच 7 का अएका झाल मैंने ग्रो ounce के साथ बाह बह से प्रता को सबस्राइब मैंने काशा अब्स्राइब कर चुछ MRC हुआ हम सबसे पहले एक यह जो हमारा बॉक्स है इसमें 3% H2O2 डारेक्ट ने लेंगे और इसमें हम 4 सेट्स एड़ कर देंगे और इसमें हम 1-1 का यह मैंने वाटर लिया है बाउल में 1 पार्ट वाटर और 1 पार्ट यह जो हमारा 3% H2O2 है इसको लोज करेंगे कि नॉमल टाप वाटर है इसमें 10 ml वाटर लिया और मैं इसमें 10 ml 3% ले लोंगे कि एस्टू अब इसमें बाकी के सेट्स में इसमें डाल दूआ रहा है अब हम इसको लेबल कर देंगे यह मैंने माप कर दिया है यह 3% हमारा और यह 1 is to 1 अब हम इसको 24 आवर्स के लिए रख दें और उसके बाद क्योंकि H2O2 mild acid है इसलिए यह एक प्रायर केमिकल ट्रीटमेंट हो जाएगा हलो फ्रेंड्स यह 24 आवर्स हो चुके हैं हमने डास्कोरिया के सीट्स जो है पानी में सोग किया थे जिसमें एक में 3% H2O2 एड़ किया था और एक में 1 is to 1 का रिशो एड़ किया था तो चली देखते हैं आज जैसी कि हम देख सकते हैं कि चार में से दो सीट्स जो है सिंक कर गया और दो तैर्रे हैं पानी में और 1 is to 1 वाले में हमारे चार हो 5 के 5 सीट्स सिंग कर गया अगर सीट्स सिंग यह मैंने टीशू पेपर हलका सा पानी से पहले वाश कर लिया और इसको स्कुईज कर दिया अब हम इसमें हलका सा एश्टू ओटू वाला पानी एड़ करेंगे और इसको अच्छे से स्कुईज कर देंगे जान रखें कि आपका पेपर टॉबल जो है बहुत जादा गिला नहीं होना चाहिए नहीं तो जो हमारी सीड्स है वो सड़ सकते हैं उन्हें फंगल अटाइक हो सकता है अब हम इसमें सीड्स कर लेंगे इसमें डबल लेयर में करके इसमें जिप लोक बैग में हम इंसर्ट कर देंगे इसमें से हवा थोड़ा सा प्रेस करके निकाल देंगे और इसको जिप लोक बैगे कर दो कर दो as कि यह दूजरों कि भूजर सुपने गब ही खूजरों कि भूजरों कि रखेंगे तरों कि अूजरों कि रर भूजरों कि वह रρι। कि इसको थोड़ा सा केरफुली डालें ताकि आपके सीड्स जो है पेपर टावल से बाहर ना निकल जाए और इसको जिप लॉग करके आप इसको किसी भी शेड्डेड एरिया में रख सकते हैं और आपके वान वीग या फिफ्टीन डेज में जैसा भी रिजल्ट आएगा मैं आपको अपडेट करूंगी इसके नेक्स वीडियो में तो फ्रेंट्स आपको वीडियो कैसा लगा आप लीज लाइक का बटन प्रेस क अगर आपको पसंद आया